आज की video में हम जानने की कोशिश करेंगे कि Indian companies of all industries segment, Indian companies क्यों अपने एम्प्लॉयज़ को कम सैलरीज प्रोवाइड करती हैं, ये सैलरी क्यों इतना बड़ा प्रॉब्लम है इंडिया के लिए। video को लास्ट तक देखिए, क्लियरली हम इसको समझने की कोशिश करेंगे कि इसके पीछे मेन कॉज क्या है। इंडिया में हर कोई प्रोफेशनल अपनी सैलरी को लेकर परेशान है। हर किसी को ये लगता है कि वो जो डिजर्व करता है वो उसको नहीं मिलता है, भले ही वो आईआईटी से क्यों ना हो। उसको पता है कि उसको अगर डिजर्विंग उसको जो सैलरी है वो इंडिया में नहीं मिल पाएगा, इसलिए बहुत बार वो फॉरेन के कंट्रीज में अच्छे पैकेज लेके चले जाते हैं। ये क्या मेन रीज़न है क्यों इंडिया की कंपनीज अच्छा पेमेंट नहीं करना चाहती अपने एम्प्लॉयज़ को, जो भी यंग टैलेंट्स आते हैं उनको वो कम से कम सैलरी में रखना क्यों चाहती हैं। और इसकी वजह से हर एक जो भी प्रोफेशनल्स होते हैं, जो भी अपनी पढ़ाई कंप्लीट करते हैं, उनके अंदर एक डर होता है, एक डिप्रेसिव एक माहौल होता है कि मुझे क्या अच्छी सैलरी मिल पाएगी, बट बहुत ज़्यादा तो मुझे पता नहीं है, बहुत ज़्यादा तो मिलेगी नहीं, लोग बताते नहीं है कि ज़्यादा मिलेगी, कम ही मिलेगी, कैसे क्या होगा। ये सबसे बड़ा इशू है इंडिया का। तो आज इसी इशू के बारे में हम बात करेंगे कि ये क्यों है। इसका मेन दो रीज़न है। First, demand and supply ratio. India में क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है, एवरी ईयर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स पास आउट होकर निकलते हैं, बट कंपेयर टू उसके उतने बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में नहीं है, ना उतनी ओपनिंग्स हैं, ना उतनी वैकेंसीज हैं। तो होता क्या है, डिमांड है थोड़ा कम बट सप्लाई है ज़्यादा। उसकी वजह से कंपनीज के पास ये बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं कि अगर वो एक ओपनिंग का अनाउंसमेंट करते हैं तो उसके लिए उनके पास वन थाउजेंड रिज्यूम्स आ जाते हैं। अब उनके पास वन थाउजेंड रिज्यूम्स आए, उन वन थाउजेंड रिज्यूम्स में मान लीजिए कि हंड्रेड जो प्रोफेशनल्स हैं वो अच्छी क्वालिटी के हैं, बट नाइन हंड्रेड जो हैं वो एवरेज क्वालिटी के हैं। अब उनके पास एक ऑप्शन है कि वो वो उनका फर्स्ट जो प्रेफरेंस होता है वो कम से कम सैलरी में रखना ही होता है। हर एक इंडस्ट्री का एक माइंडसेट है फ्रेशर्स के रखते टाइम कि हम कम से कम में इनको रखें, because रखने के बाद हमको इनको ट्रेंड ही करना है। ठीक, तो क्या होगा कि जो नाइन हंड्रेड होंगे उनके एक्सपेक्टेशन सैलरी की बहुत ज़्यादा होती नहीं है। जो टॉप हंड्रेड होंगे जिन्होंने अपने कॉलेज टाइम में अच्छी पढ़ाई की है, अच्छा मार्क स्कोर किया हुआ, अच्छे प्रोजेक्ट्स किए हैं, अच्छी नॉलेज उनके पास है, तो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि उनका एक डिसेंट सैलरी कम से कम मिले। बट क्योंकि भीड़ इतनी ज़्यादा है, वो जो नाइन हंड्रेड हैं उनको कुछ भी सैलरी मिल जाए तो वो इन कंपनी में एंटर कर सकते हैं। तो कंपनीज के पास ऑप्शंस होती हैं कि अगर वो एक की जगह पर थाउजेंड रिज्यूम्स आए हैं तो वो किसी को भी जो कब सबसे कम में ठीक ठाक उनको मिलेगा उसको वो रख लेंगे। क्योंकि सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो कंपनी के पास ये बेनिफिट होता है कि वो अपने हिसाब से किसी को भी रख ले रही है लोवेस्ट टू लोवेस्ट कॉस्ट में। अब सेकंड पॉइंट आता है लैक ऑफ स्किल सेट।
आपने बहुत सारे सर्वे के बारे में सुना होगा, देखा होगा कि सर्वे किया गया टेक्निकल स्टूडेंट्स के ऊपर, पता चला कि उसमें 90% ऑफ द स्टूडेंट्स जो पास आउट होकर निकले, ग्रेजुएट होकर निकले टेक्निकल कोर्सेज में, वो उनके अंदर लैक ऑफ स्किल सेट है, उनके पास वो स्किल्स नहीं है जिससे वो जॉब कर सके। ठीक, अब कंपनी इसका फ़ायदा कैसे उठाती है? आप जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए, वो वहाँ पर आपको इस तरीके से फ्रेम कर देंगे कि उनको लगेगा कि वो आपको जॉब देके एक बहुत बड़ा एहसान कर रहे हैं और आप तो डिजर्व बिल्कुल करते नहीं है, क्योंकि आपको कुछ आता ही नहीं है और आपके पास ये जॉब लेने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, वो आपको कुछ भी सैलरी दे। ये एक तरह का सिनेरियो बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि जो एजुकेशन सिस्टम है वो इस तरीके से है, आप कितनी भी अच्छी पढ़ाई क्यों ना कर लें अपने कॉलेज टाइम में एज पर सिलेबस, आप जब इंडस्ट्रीज में जाएंगे, मैं केवल फार्मा इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे इंडस्ट्रीज की बात कर रहा हूँ, एक्सक्लूडेड मेडिकल, क्योंकि वहाँ का जो एजुकेशन है वो अलग है। डॉक्टर्स ही उनको एजुकेट कर रहे हैं, क्योंकि वो दिन में क्लास ले रहे हैं, शाम को सर्जरी कर रहे हैं, तो उनका टोटल प्रैक्टिकल होता है, उसमें कोई थ्योरी या नहीं है कि जो पास आउट होने निकलेंगे तो ही उनके बाद उनको पेशेंट हैंडल करना है, वो ड्यूरिंग अपने एजुकेशन ही वो अपने पेशेंट हैंडल करते हैं, तो वो अलग तरीके का उनका पूरा एजुकेशन सिस्टम है, वो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल है। बट जितने सारे टेक्निकल कोर्सेज, वहाँ पर प्रॉब्लम यही है कि जो एकेडमी में सिलेबस है और जो इंडस्ट्रीज़ का पूरा वर्क कल्चर है वो एकदम डिफरेंट है। अब जब आप एकेडमी से निकलेंगे, आप भले ही एकेडमी में आपने बहुत अच्छा क्यों ना किया होगा, पर जब इंडस्ट्री में पहुंचेंगे तो वहाँ पर आपसे ऐसे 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 टर्म्स के बारे में बात करेंगे, ऐसे ऐसे प्रोसीजर, ऐसे ऐसे चीज़ें आपसे पूछेंगे कि आपको लगेगा कि ये तो मुझे पता ही नहीं है, मैंने क्या पढ़ाई किया इतने टाइम तक, मुझे तो ये भी नहीं पता। अब वो आपको इतनी सारी चीज़ें पूछ के आपको इस तरीके से रियलाइज़ करा देंगे कि आपको कुछ नहीं आता है और आपको जो भी सैलरी मिले आप ले लीजिए, क्योंकि आपको तो वो भी नहीं मिलने वाला है। और आपको लगेगा कि ठीक है, अब घर पे बिना जॉब के बैठने से बेहतर है कि कम से कम मैं स्टार्ट तो करूं, मैं एक प्लेटफॉर्म मुझे मिले, मैं वहाँ पे स्टैंड करूं, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या करना है इसमें। तो उसके बाद वो उस तरीके से उस जॉब को ले लेते हैं। इंडिया में जबकि central government and state government ने मिनिमम वेजेस के रूल एंड रेगुलेशंस लागू कर रखे हैं कि आप किसी भी जो भी वर्कमैन वर्क करता है उनको अलग अलग कैटेगरी में unskilled, semi skilled, skilled and highly skilled, इतनी कैटेगरीज में रखे हैं। उनका मिनिमम वेज है कि आप इतनी सैलरी से कम नहीं दे सकते। उसके बावजूद भी आपको अगर उससे कम सैलरी मिलती है तो आप कंपनी के एचआर को क्वेश्चन नहीं कर सकते कि ये तो मुझे आप कितनी सैलरी दे रहे हैं, मतलब अनस्किल्ड से भी कम दे रहे हैं क्या, क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि वो बोलेगा ठीक है तुमको नहीं करना है, you can go, मुझे दूसरे एम्प्लॉयज मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि डिमांड है कम, सप्लाई है ज़्यादा, स्किल सेट इनके पास कुछ है नहीं, तो मजबूरी में इनको जॉब करना ही है। तो ये पूरा सिनेरियो बना हुआ है और इस तरी, इस तरीके से कंपनीज यंग प्रोफेशनल्स को यूज़ करती हैं, क्योंकि उनको पता है कि इनके पास कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं, जॉब तो इनको चाहिए और जो ही हम ऑफर करेंगे उसमें इनको जॉब करना ही करना है।
ठीक है, ये तो हो गया इस एक रीज़न कि क्यों ये सैलरीज कम है। अब आते हैं कि Indian Companies की ये सोच में प्रॉब्लम क्या है। अगर वो ऐसा सोचती हैं तो इनसे दिक्कत उन्हीं को होने वाली है। कैंडिडेट्स को जो दिक्कत होती है वो कम सैलरी में एक बार होती है, धीरे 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 वो एडजस्ट होके अपने यहाँ जगह बना लेता है। बट कंपनीज को क्या दिक्कत होती है, अगर आप ये माइंडसेट रखते हैं कि ठीक है इसके पास क्या ऑप्शन है, मैं कम से कम में रख लूँगा, जितना ये डिजर्व करता है मैं उसके फोर्थ में वन फोर्थ इसको दूंगा, इसके पास क्या है, मतलब इसको जॉब तो चाहिए ना, जो दूंगा करेगा ही। वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, वो आपका टाइम है। बट जब एक बार वो कैंडिडेट को पता है कि ठीक है मुझे आज आ, मेरे पास जॉब नहीं है तो आप मुझे जो भी देंगे ऑफर करेंगे मैं ज्वाइन कर लूँगा, बट जब ज्वाइन करने, ज्वाइन करने के बाद क्योंकि उसको पता है कि उसकी कंपनी उसको वो नहीं दे रही है जो वो डिजर्व करता है, उसको जब भी अच्छा ऑफर मिलेगा वो आपकी कंपनी छोड़ के चला जाएगा। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि आप उसकी वैल्यू नहीं रखते। तो एक जो बहुत रैपिडली फ्रिक्वेंट स्विच होता है कंपनी, एक कंपनी में काम किया एक साल, फिर दूसरी कंपनी में, दूसरी कंपनी में, तीसरी कंपनी में, वो सबसे बड़ा रीज़न सैलरी है। लोग सोचते हैं कि ठीक है वैसे तो कंपनी मेरी सैलरीज बढ़ाएंगे नहीं तो मैं स्विच करके ही अपने सैलरी को हाइक कर लेता हूँ। तो एक सबसे बड़ी दिक्कत है कि कंपनी अगर उसके एम्प्लॉयज इतनी जल्दी स्विच करेंगे तो आप किस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, किस तरीके का कल्चर बनाएंगे, किस तरीके से ट्रेनिंग्स देंगे, किस तरीके से वो पूरा हायरार्की आप सेटअप करेंगे, बहुत दिक्कत आती है। ऐसे बहुत सारी, बहुत कम कंपनी ऐसी हैं जहां पर एम्प्लॉयज़ बहुत टाइम तक रुकते हैं। सेकंड ऑप्शन पे आते हैं। सेकंड ऑप्शन है वर्क क्वालिटी बहुत पुअर हो जाती है। अगर आप केवल ये देख रहे हैं कि मुझे कम से कम में एम्प्लॉय चाहिए, ठीक है सबने बी फॉर्म ही किया हुआ है ना, एक हज़ार रिज्यूम्स आए हैं, सबने बी फॉर्म किया हुआ है, ले लो, जो सबसे कम में आ रहा है उसको ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट एक जो अच्छा कैंडिडेट है जिसने ठीक ठाक डिसेंट अमाउंट का सैलरी वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है, तो वो उस तरीके का वर्क भी आपको करके देगा। अब कंपनीज परेशान कहाँ पे होती हैं, आपने लिया तो एक पर्सन जो किसी भी सैलरी में आने के लिए तैयार है, आपने उसको ले लिया किसी भी उल्टे सीधे सैलरी में, बट आपको यहाँ आने के बाद अपने रूल रेगुलेशंस कंप्लाई कराने हैं, डाटा इंटीग्रिटी कंप्लाई करनी है, आपके बहुत सारे ऑटोमेटेड मशीनरीज हैं उनको हैंडल करना है, टेक्नीशियंस को हैंडल करना है, इतने सारे डॉक्यूमेंटेशंस उनको हैंडल करना है, इतने सारे वर्क हैं। उस प्रेशर को लेते हुए क्या वो एम्प्लॉय जो अपने एजुकेशन में, स्टडीज़ में काफ़ी सीरियस नहीं था, जो वो उतना अच्छा, उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बस उसको जॉब चाहिए थी, वो उतना अच्छा करके दे पाएगा जितना अच्छा वो बंदा करके देता जो काफ़ी अपने करियर को लेकर सीरियस है। तो यहाँ पर लैकिंग होती है और यहाँ पर कंपनीज को दिक्कत पड़ती है। उनको लगता है कि वो अच्छा कर रही हैं बट वो उनके निगेटिविटी में जाती हैं। तो मैं कंपनी से भी मेरी ये शिकायत है कि आप कैंडिडेट को डिजर्विंग सैलरी दीजिए।
और डेफिनेटली वो आपको इनपुट अच्छा देगा और उससे आपका आउटपुट अच्छा निकलेगा। एक लॉन्ग टर्म में ये आपको रिजल्ट दिखेगा, एक शॉर्ट टर्म में नहीं दिखेगा। बट अगर आप अच्छे कैंडिडेट्स पे इन्वेस्ट करना स्टार्ट करेंगे तो बाकी कैंडिडेट्स को भी मोटिवेशन मिलेगा कि देखो ये अच्छा था तो इसको अच्छी सैलरी मिली। बट अगर आप सब लोगों को एक ही तरीके से सैलरी देने वाले हैं, चाहे वो अच्छा है चाहे बुरा हो, तो फिर उनको मोटिवेशन कहाँ से आएगा कि मैं अच्छा क्यों करूँ अगर मुझे उतनी ही सैलरी मिलने वाली है। तो वैसे तो लाइफ में ग्रोथ हर कोई अपने टैलेंट के बेसिस पे करता है। आप ऐसा नहीं है कि आप किसी ने किसी को अपने कम सैलरी से स्टार्ट किया तो वो कहीं ग्रो नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है, बट एटलीस्ट आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक रहिए। तो कैंडिडेट्स को अच्छी सैलरीज प्रोवाइड करिए जो एक्सपेक्ट करते हैं, एक डिसेंट सैलरी दीजिए उनको जिसपे वो एटलीस्ट उनको लगे कि हाँ उन्होंने इतने टाइम अपने इतने टाइम इतने पैसे इन्वेस्ट किए अपने कोर्सेज पे, तो उनको कुछ मिले। और बाकी जो स्किल सेट की आपको दिक्कत है वो स्किल सेट तो एक एकेडमी और इंडस्ट्री के बीच में गैप है, तो इतनी जल्दी फिल तो नहीं होने वाला है। बट फिर भी बहुत सारे लोग हैं हमारे जैसे pharma revolution के जैसे जो कोशिश कर रहे हैं कि ये एकेडमी और इंडस्ट्री के बीच का गैप फिल हो और प्रोफेशनल्स को वो सैलरीज, वो रिपुटेशन, वो पैकेज मिले जो वो डिजर्व करते हैं। आई होप कि आपको समझ आया होगा कि इसके पीछे बेसिक रीजंस क्या है, ये सैलरी का क्या मगजमारी है। Thank you very much.